हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है B.Ed Vs BTC को लेकर एससी ऑर्डर के बाद से अब यहाँ पर जो कार्रवाई है वो शुरू कर दी गई है। डिटेल में बात करेंगे B.Ed Vs BTC मामले को लेकर, साथ ही साथ चयनित B.Ed को बाहर कर साठ हज़ार नई शिक्षक भर्ती के बारे में, इसके अलावा इन राज्यों में B.Ed प्राइमरी में शामिल को लेकर डिटेल में बात करें। उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। दोस्तों, JHARKHAND B.ED प्रवेश परीक्षा की बेस्ट बुक चक्षु प्रकाशन ने लॉन्च कर दी है। जैसा कि आप जानते हैं कि चक्षु प्रकाशन की जो बुक्स हैं वो हर एक भर्ती के लिए महत्वपूर्ण होती हैं। सेम JHARKHAND B.ED के लिए और भी ज़्यादा बेस्ट हैं। चक्षु प्रकाशन के माध्यम से लॉन्च की गई बुक को अगर आप ध्यान से देखें तो ये बुक आप सभी के संपूर्ण पाठ्यक्रम पर निर्धारित है और जो चीज़ें आप सभी को किसी बुक में नहीं मिलती वो डिटेल आप सभी को चक्षु प्रकाशन की बुक्स के अंदर देखने के लिए मिलती हैं। ये स्टडी गाइड आप सभी के लिए आती है सामान्य Hindi शिक्षक अभियोग्यता, इसके अलावा जनरल English और तार्किक योग्यता के साथ में दो हज़ार से ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन और तीन सॉल्व पेपर भी आपको देखने के लिए मिलते हैं, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस बुक में आप सभी को मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के साथ में उन क्वेश्चन की सही और सटीक उत्तरमाला, साथ ही व्याख्यात्मक हल के देखने के लिए मिलती है। इस बुक को आप AMAZON या FLIPKART से परचेस कर सकते हैं या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से। अपनी बेस्ट प्रिपरेशन करने के लिए आज ही परचेस करें चक्षु प्रकाशन की B.Ed प्रवेश परीक्षा की बेस्ट बुक। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। B.Ed Vs BTC मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ India में ऑर्डर जारी कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद से अब जो आगे की कार्रवाई है वो शुरू कर दी गई है, क्योंकि ज़्यादातर सरकारों के माध्यम से इसका इंतज़ार किया जा रहा था कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट अपना ऑर्डर जारी करे उस ऑर्डर के आधार पर जो अपने स्तर से कार्रवाई करनी है B.Ed और BTC को लेकर वो शुरू कर दी जाए। और यहाँ पर अब इस प्रोसेस को भी शुरू कर दिया गया है और इस प्रोसेस के आधार पर जो भी चयनित B.Ed अभ्यर्थी प्राइमरी में चयनित हुए हैं उनको बाहर निकालते हुए तकरीबन साठ हज़ार पदों पर ये जो शिक्षक भर्तियां हैं उनको दोबारा से आयोजित किया जा रहा है। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें आप सभी के लिए महत्वपूर्ण भी हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि जो भी B.Ed करने वाले अभ्यर्थी प्राइमरी शिक्षक भर्ती के अंदर चयनित हुए थे और वो सब्जेक्ट टू आउटकम रखे गए थे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ India ने उनको किसी प्रकार की कोई भी राहत न देते हुए बाहर करने का आदेश दे दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि जो भी B.Ed अभ्यर्थी हैं उनको बाहर निकाल दिया जाए सेवाओं से। लेकिन अब ये तो तय हो गया कि B.Ed को बाहर निकाल दिया गया, लेकिन इनकी जगह पर जो पद खाली होंगे उनको कैसे भरा जाएगा? तो उनको भरा जाएगा BTC प्लस TET वाले अभ्यर्थियों से, और इनकी संख्या छोटी-मोटी नहीं है, बड़ी संख्या में ऐसा अलग-अलग राज्यों में लागू किया जा रहा है। अगर एक आंकड़े के आधार पर बात करें तो लगभग साठ हज़ार के आसपास ऐसे टीचर्स हैं जो कि कहीं ना कहीं प्राइमरी से निकालते हुए उनकी जगह पर BTC प्लस टीईटी वाले अभ्यर्थियों को रखा जाएगा। हालांकि ये उनके लिए दुखद है, लेकिन जो सत्य है और सही है वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने यही आदेश दिया है। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं राज्यों में, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा जो सवाल होगा वो यही होगा कि जो पदों की संख्या वो साठ हज़ार कैसे है। तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो आपने देखा होगा बिहार के अंदर लगभग बाईस हज़ार ऐसे टीचर्स हैं जिनको नौकरियां सब्जेक्ट टू आउटकम में दी गई थी। तो बाईस हज़ार तो बिहार के अंदर ही हैं जहां पर सब्जेक्ट टू आउटकम में B.Ed करने वाले अभ्यर्थी नौकरी कर रहे थे, और अब इस सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद से उनको पहले ही पटना हाई कोर्ट ने बाहर करने का आदेश दे दिया था। हालांकि वो चयनित अभ्यर्थियों को बचाने के लिए बिहार सरकार सुप्रीम कोर्ट भी गई थी, लेकिन वहां से अब उनको कोई राहत नहीं मिलेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट ऑर्डर में कहा है कि अगर आपकी नियुक्ति किसी शर्त को मानते हुए की गई है तो आपको बाहर निकाला जाएगा। तो बात की जाए बिहार को लेकर तो पहले नंबर पे बिहार से लगभग बाईस हज़ार जो टीचर्स हैं उनकी नौकरियां तो अब चली गई और उनको अब बाहर बैठना पड़ेगा। ये पहला आंकड़ा है जो बिहार से है। दूसरे आंकड़े की बात की जाए जो कि आपको देखने के लिए मिलता है हिमाचल प्रदेश में, वहाँ पर भी जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी हैं उनकी नियुक्तियाँ की गई थी सब्जेक्ट टू आउटकम, और उनको भी अब यहाँ से निकाला जाएगा। हालांकि हिमाचल में जो सरकार है वो नहीं चाहती थी कि उनको निकाला जाए, लेकिन अब तो सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर ही कर दिया है कि जब सब्जेक्ट टू आउटकम मिली है तो सुप्रीम कोर्ट को ये ऑर्डर मानना होगा। इसी तरीके से छत्तीसगढ़ के अंदर जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी चयनित हुए थे, इसको लेकर भी हाई कोर्ट ने पहले ही आदेश दे दिया है और उनकी जो नौकरियां हैं अब वो भी खतरे में हैं और उनको भी बाहर निकाला जाएगा अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट का आदेश। तो ये तो छत्तीसगढ़ की बात है, लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे राज्य हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश की बात कर ली जाए, क्योंकि ये मामला मध्य प्रदेश की वजह से ही क्लियर हुआ है, लेकिन बात इसमें नहीं हो पाई थी। मध्य प्रदेश की अगर बात की जाए तो यहाँ पर अभी चीज़ें स्पष्ट नहीं हैं, क्योंकि ये जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट से तो फाइनल हो गया है, लेकिन वहाँ की जो हाई कोर्ट है उसने इस मामले पर अगली सुनवाई की तारीख 15 अप्रैल की लगा दी है। और उन्होंने कहा है कि 15 तारीख को वो इस मामले पर फाइनल डिसीजन करेंगे कि जो वहाँ के चयनित अभ्यर्थी हैं उनको बाहर करना है या अंदर करना है। लेकिन जो भी 15 तारीख को यहाँ पे अभ्यर्थियों को अगर राहत मिलती है तो उनको कहीं ना कहीं नौकरी में बना करके रखा जाएगा, अगर नहीं मिलती है तो बाहर कर दिया जाएगा।
और ये मामला भी बहुत महत्वपूर्ण है मध्य प्रदेश का। तो वहाँ के चयनित हटेंगे या नहीं ये अभी डिसाइड नहीं है, लेकिन उनकी भी कहीं ना कहीं नौकरी खतरे में है। उत्तराखंड के अंदर पहले से ही चयनित अभ्यर्थियों की नौकरी खतरे में है, उनको पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने बाहर करने का आदेश दे दिया है और उनको भी नौकरियाँ सब्जेक्ट टू आउटकम दी गई थी। ऐसा ही कुछ हमें झारखंड के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि झारखंड के अंदर भी एक मामला B.Ed को लेकर पहले से लगा हुआ था और हाल ही में जो नई भर्ती निकाली गई थी उससे भी कहीं ना कहीं उनको बाहर बैठना पड़ेगा। लेकिन अब थोड़ी सी बात कर ली जाए उत्तर प्रदेश के अंदर, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी हैं उनको यहाँ पे अभी के लिए राहत है। मैंने कल एक वीडियो भी बनाया था जिसमें आपको कहा था कि भ्रम में ना रहें, जो सही और सटीक जानकारी है उसको समझने की कोशिश करें। अगर आप उनहत्तर हज़ार या यूपी से संबंधित हैं तो उस, उस वीडियो को देख सकते हैं, देर रात को मैंने अपलोड किया था, उसमें जानकारी दे दी थी। तो यूपी के अंदर तो B.Ed प्राइमरी में शामिल रहेगा फ़िलहाल, जो चयनित हो चुके हैं उनकी बात कर रहे हैं। नई भर्तियों में तो जैसा कि आप जानते हैं ऑर्डर लागू है ही है, है ना। लेकिन जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती है उसमें किसी प्रकार का कोई भी खतरा नहीं रहेगा फ़िलहाल के लिए। लेकिन आने वाले समय में जो भी भर्तियां होंगी उनसे तो फ़िलहाल कहीं ना कहीं बाहर बैठना पड़ेगा। तो ये एक बड़ी अपडेट है BTC और डीएलएड के अभ्यर्थियों के लिए। ये अन्य राज्यों के अभ्यर्थियों के साथ साथ BTC डीएलएड के कहीं पे भी अगर आप हैं तो तैयार हो जाइए। बड़ी संख्या में ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनको चयनित हैं जो बाहर निकाले जाएंगे और उनकी जगह पर नौकरी BTC डीएलएड को मिलने वाली है। Thank you for watching this video.